तो दोस्तो new series update भाई नए feature आने वाले हैं हाँ भाई यूए lag मा रहा है भाई battery drain का fix होगा भाई proximity sensor में bug है भाई volume कम हो गया है भाई का fix होगा अबे कुछ बोल तो दोस्तो स्वागत है आपका हमारी एक नई वीडियो में तो यह थोड़ी सी comedy की है प्लीज बुरा मत मनाईएगा नहीं पसंद आई तो comment जरूर कीजेगा और यह भी जरूर बताईगा कि आप अभी कौन सा show me का device यूज़ कर रहे हैं तो यह आपके बहुत सारे question आ रहे थे me you are 11.1 series को लेकर कि आपको यह update कब तक देखने को मिलेगी क्या कुछ यहाँ पर fix होने वाला है तो दोस्तो सारी information इस वीडियो में देने वाला हूँ यह अगर वीडियो पसंद आती है यह यह लाइक जरूर दीजेगा क्योंकि आपके लाइक से ही हमें motivation मिलती है वीडियो बनाने के लिए और अगर आप हमारे चैनल पर आई है वीडियो पसंद आई है तो सब्सक्राइब जरूर कीजेगा तो दोस्तों वीडियो की शुरूरात करते हैं तो दोस्तों यहाँ पर एक news निकल कर सामने आई थी जिससे पता चलता था कि MIUI 11.1 series की update हमें हमारे devices में बहुती जल्द हमारे devices में मिलने वाली है और दोस्तों यही नहीं अब तो global में भी यह news आ चुकी है क्योंकि यहाँ पर stable testing and bug hunting जो है वो start होने वाली है तो यहाँ पर stable tester ढूंड रहे हैं दोस्तों मैंने एक वीडियो बनाई थी stable testing पर अगर आपने अभी तक apply नहीं किया है तो आप अभी भी apply कर सकते हैं लिंक मैंने description में दे दिया है आप ज़रूर apply कीजेगा क्योंकि यहाँ पर bug hunting जो होने वाली है क्योंकि यहाँ पर जितने भी bugs हैं सभी clear होने वाले हैं इस update में क्योंकि show me पूरी कोशिश करेगा सभी bugs को ढूंड कर पूरी तरह आपको एक stable update दी जाए और दोस्तों उसमें आपको 11.1 सीरीज की भी update मिलेगी जिसमें काफी सारे फीचर्स भी आने वाले हैं अल्ट्रा पावर सेवी मोड हो गया है एप ड्रो हो गया और काफी सारे चोटे-चोटे फीचर्स हमें देखने को मिलेंगे पर दोस्तों अब यहाँ पर सवा जाएगा कि आपको कौन-कौन से bugs मिल रहे हैं तो उन सभी bugs को जो है वो properly examine किया जाएगा तो देखा जाएगा कि कैसे fix होंगे तो दोस्तों थोड़ा से इसमें time लगेगा और नई update बनाई जाएगी तो दोस्तों यहाँ पर news के अनुसाल February के महीने से जो है वो update से शुदू होने वाली है MiUI 11.1 series की तो दोस्तों आपको यहाँ पर थोड़ा सा वेट करना होगा अभी supported devices के लिए कोई भी information नहीं है पर यहाँ पर काफी साले devices जो हम लिस्ट किये गए है पर Redmi Note 4, Redmi 4, Redmi 5 ऐसे पुराने devices अभी यहाँ पर शामिर नहीं किये गए है पर दोस्तों उमीद है सबी devices को यह update देखने को मिलेगी तो दोस्तों हमें February की वेट करनी होगी क्योंकि February से ही यह update से शुरू होने वाली है न्यू डिवाइस को पहले update मिलेगी और older devices को थोड़ा सा लेट तो दोस्तों यह सारी information थी यहाँ पर MIUI 11.1 series की update के बर में वीडियो पसंद आई है तो यह लाइक जरू कीजेगा